नमस्कार दोस्तों, Pujashakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है माँ काली की उपासना, भद्रकाली की उपासना किस प्रकार से की जाए, वो भी घर पर ही, क्योंकि महाकाली के रूप को देवी के सभी रूपों में सबसे शक्तिशाली माना जाता है। काली शब्द की उत्पत्ति संस्कृति के काल शब्द से हुई है। सिंदूर उनका प्रिय होता है। हिंदू धर्मशास्त्र में माँ काली को अभिमानी राक्षसों के संहार के लिए जाना जाता है। आमतौर पर माँ काली की साधना सन्यासी तांत्रिक करते हैं। यह भी मान्यता है कि माँ काली या भद्रकाली काल का संहार करके मोक्ष प्रदान करने वाली होती हैं। शनि देव भी जो हैं, आप महाकाली की जो है पूजा करते हैं, उन्हें पूजते हैं, तो शनि देव भी जो है आपको सदैव जो है कष्टों से राहत देते हैं। यहाँ तक कि राहु केतु के भी जो प्रकोप है आप पर पड़ नहीं पाते हैं। माँ काली के केवल चरणों को अगर तस्वीर जो आप अपने घर पर लगा लेते हैं मुख्य द्वार पर, तो कोई भी दुनिया की बुरी शक्ति आपके घर पर जो है आ नहीं सकती है। इतना सौम्य रूप भी होता है, भद्र रूप भी होता है। माता जिस रूप में आप पुकारेंगे उस रूप में आकर आपको जो है दर्शन देती हैं। काली शब्द काले रंग का प्रतीक है। साधना काली की उपासना को सबसे प्रभावशाली माना जाता है, यानी काला रंग जो है बहुत मेन होता है पूजा में। इसके अलावा माँ काली की उपासना जो है आपको प्रभावशाली बनाती है, आपको अभय वरदान देती है, आपको कभी डर नहीं लगता। आप जितने मर्जी अंधेरे में चले जाएं, आपको जंगलों में भी छोड़ देंगे तो भी आपको डर नहीं लगेगा। माँ काली की उपासना का जो कोई भी पूजा करता है, उपासना करता है, उसका परिणाम जो है उसे तुरंत देखने को मिलता है। माँ काली की साधना के वैसे तो बहुत सारे लाभ होते हैं, जो साधक साधना पूरी करने के बाद भी उन्हें कई बार पता नहीं लगता, परंतु उन्हें कई शक्तियाँ जो है अपने आप ही प्राप्त हो जाती हैं। माँ काली आपकी उपासना से प्रसन्न हो जाती हैं और आपके जीवन में आशीर्वाद प्रदान करती हैं, सदैव रक्षा करती हैं, आपके पुत्र पौत्र की रक्षा करती हैं। यानी कि संतान की परंपरा जो है आपकी परिवार में सदैव बनी रहती है, यानी आगे आपका जो परिवार है वो बढ़ता रहता है, कभी भी किसी भी प्रकार का जो रोग शोक है आपको सता नहीं पाता है। भद्रकाली माँ काली की उपासना जो है भाग्य देती है, परंतु अगर आप भाग्य और चमकाना चाहते हैं माँ देवी की आराधना में, तो देवी भद्रकाली को जो है एक अमरूद और एक केला जो है अर्पित करके अपनी मनोकामनाएं कहें, आपकी सभी प्रकार की मनोकामनाएं जो है बहुत चुटकियों में हो जाएंगी पूरी। इसके अलावा बहुत विवाद रहता है, लोगों के साथ झगड़े बहुत रहते हैं, तो माँ काली के या माँ भद्रकाली के किसी भी मंदिर में जाइए आप और वहाँ जाके सच्चे दिल से दिल से जयकारा लगाइए। माता का जयकारा तो वैसे मैं कहती हूँ चौबीस घंटे ही लगाना चाहिए। जय माता रानी, जय माता रानी का जाप तो करते ही रहना चाहिए। जब भी आप कभी बैठे हो अकेले या कभी आपको लगता है डर या कभी कुछ भी चिंता आती है, तो अगर माता को पुकारते हैं तो माँ किस प्रकार से अपने बच्चों की रक्षा करती हैं, ठीक वैसे ही माँ आके आपकी जो है रक्षक बन जाती हैं। परंतु विवाद जो है बहुत बढ़ जाते हैं, तो बरगद के दो पत्ते पर सिंदूर लगा के माँ भद्रकाली को अर्पित करें, अपनी मनोकामनाएं कहें, विवाद जिससे हो रहा है उन उनका नाम लें और कहें कि कृपया माँ इसे जो है बंद करें या इस विवाद से मेरे जीवन में बहुत कष्ट आ रहे हैं, कृपया इनसे मुझे छुटकारा दिलाइए। इसके अलावा जो है आज आपको जो माता रानी का पारिवारिक जो रूप रहता है, यानी कि जो परिवार में गृहस्थ में रहते हैं उन्हें किस प्रकार से माता के बीज जो मंत्र है उसका उच्चारण करना है, क्योंकि माँ काली की उपासना के बहुत से बीज मंत्र हैं, उनके रौद्र रूप, सौम्य रूप, और अगर हम गृहस्थी में हैं तो kleem शब्द या kleem मंत्र जो है बहुत शुभ रहेगा आप लोगों के लिए। माँ काली का एकाक्षरी मंत्र kleem है, इसका जाप से माँ सभी रूपों की आराधना हो जाती है, उपासना हो जाती है। साधना में किया गया कोई भी कार्य आपका जो है चिंताओं मुक्त हो जाता है। साथ ही साथ इसे विशेष मंत्र भी कहा जाता है। परंतु यहाँ पर मैं कहूँगी ये मंत्र केवल गृहस्थ साधकों के लिए है, क्योंकि ये मंत्र जो है माँ काली के लिए भी आता है। जब माँ काली की आराधना करते हैं, उनका रूप अपने आप मस्तिष्क में लेकर आते हैं, उनकी आराधना में बैठते हैं, तो केवल माँ काली का आशीर्वाद मिले। परंतु इसमें जो है कृष्ण जी का भी ये बीज मंत्र कहा जाता है, कामदेव का भी ये बीज मंत्र कहा जाता है। तो केवल गृहस्थ लोग जो हैं इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। और अगर आप बिल्कुल ब्रह्मचार्य के साथ साधना करना चाहते हैं और गूढ़ रहस्यों को जानना चाहते हैं तो उसके लिए साधना अलग रहेगी। ये केवल जो पारिवारिक गृहस्थ लोग हैं किस प्रकार से माँ काली की पूजा करें, आराधना करें, उनके लिए जो है मंत्र बहुत सिद्ध रहता है। इसके अलावा वामन व ब्रह्म पुराण में कुरुक्षेत्र स्थित चार कृपों का वर्णन है, जिसमें चंद्र कृपा, विष्णु कृपा, रुद्र कृपा और देवी कृपा है। यही देवी कृपा माँ भद्रकाली की शक्तिपीठ है। शिव पुराण के अनुसार देखा जाए तो देवी कृपा भद्रकाली शक्तिपीठ द्वारा ही जो है आ, बना है तथा माता सती के जो दाएँ घुटने के जो नीचे का भाग है वहां पर गिरा था। अगर हम महाभारत के युद्ध में पूर्व श्री कृष्ण की आज्ञा से अर्जुन ने जब माँ भद्रकाली का पूजन किया था, उनके बारे में भी जानते हैं, तो उन्हीं से जो है उन्हें उन्हें जो है विजय प्राप्त हुई थी। उनकी जीत जो है पांडवों पर भद्रकाली की पूजा आराधना के बाद ही पूर्ण हुई थी। यानी अगर आपको कोई भी विजय चाहिए, मुकदमे पर विजय चाहिए, आपको जीत चाहिए, आपको जैसे हम कहते हैं जीवन में आपको सदैव विजय प्राप्त करनी है, तो माँ काली या भद्रकाली की आराधना आपके लिए श्रेष्ठ रहेगी। और यहाँ पर जो है इनके कई प्रकार से स्पेशल पूजन होते हैं, पूजा विधि विशेष तौर पर की जाती है। अगर घर के दक्षिण दिशा में, क्योंकि दक्षिण भाग माता रानी का माना जाता है, भद्रकाली माँ काली का माना जाता है, तो दक्षिण दिशा में लाल कपड़े पर देवी माँ भद्रकाली का चित्र स्थापित करें, विधिवत पूजन करें, चमेली के तेल का दीपक लगाएं, गूगल का धूप करें, सिंदूर अर्पित करें, देवी पर कुमकुम, मौली, मसूर, रक्षा सूत्र, कपूर व गेहूं अर्पित करें। साथ ही गुड़ का भोग भी लगाएं। रुद्राक्ष की माला से आप जो है मंत्रों का जाप करें। मंत्र का जाप आपके गुरु मंत्र हो सकते हैं, आपके गुरु द्वारा दिए हुए मंत्र हो सकते हैं। पूजा के बाद सदैव भोग में गाय, जो गाय के बने हुए घी होता है उसी से भोग बनाए, हलवा बना सकते हैं आप।
आप मीठे में कुछ भी बना सकते हैं। और ये जो भोग है आपको ग्रहण नहीं करना है, आपको ये भोग जो है गाय माता को खिलाना है, तभी आपकी पूजा जो है पूर्ण होगी। मैंने कहा मंत्र बहुत सारे हैं, यहाँ पर मंत्र जो है सार्वजनिक रूप से कहना सही नहीं होगा, तो कृपया अपने गुरु की आराधना के बाद या गुरु से लेकर ही जो है माता की आराधना, क्योंकि आप जानते हैं कि भद्रकाली या माँ काली जो है रौद्र रूप है, इससे आपका गुस्सा जो है बढ़ता है, आपका तेज बढ़ता है, तो उस पर जो काबू पाना कई बार मनुष्यों के लिए, कई मनुष्य होंगे जो पा लेते होंगे, परंतु कई मनुष्य होते हैं उनके लिए जो है इम्पॉसिबल हो जाता है। तो अगर गुरु आपके साथ में रहेंगे और साथ में माता का आशीर्वाद बना रहेगा तो पूरा पूजा आराधना की जो पूरा आपको जो फल है वो प्राप्त होगा। साथ ही साथ गुरु के सानिध्य में जो है आपको अमृत प्राप्त होगा, यानी आप आगे और बढ़ते जाएंगे अपनी साधना में और आगे आगे बढ़ते जाएंगे। परंतु अगर घर पर करना चाहते हैं तो navarna mantra कर सकते हैं, जैसे मैंने कहा kleem शब्द बहुत अच्छा है, या फिर ओम ऐम रीम kleem चामुंडाय विच्चय, ओम ऐम रीम kleem चामुंडाय विच्चय। ध्वनि का बहुत प्रभाव होता है, किस प्रकार से आप ध्वनि कह रहे हैं। गुस्से में कहेंगे तो जो मंत्र है वो बहुत ही ज़्यादा रौद्र रूप में आ जाएंगे। प्रेम से पुकारेंगे माता रानी को तो प्रेम का जो अभाव आएगा। अगर दिल से पुकारना चाहते हैं, गा कर पुकारना चाहते हैं, दिल से पुकारिए, तभी जो मंत्र हैं आपको सही फल प्रदान करेंगे। आप देखिए अगर कोई आपको गुस्से से बुलाएगा कि आप आइए इधर आइए इधर आइए, तो आप जो है उस प्रकार से ही उसे रिएक्ट देंगे, मतलब आप उसे ही उस प्रकार से ही उसके पास जाएंगे। प्यार से पुकारिए, दिल से पुकारिए, और मैं तो कहती हूँ गाते हुए पुकारिए, माता रानी दिल से आपके पास आएंगे और आपको आशीर्वाद देंगे। तो आपको कैसे कहना है, ओम ऐम ह्रीं kleem चामुंडाय विच्चय, ओम ऐम ह्रीं kleem चामुंडाय विच्चय। अब आपके ऊपर है आप किस प्रकार से मंत्रों का जाप करते हैं, परंतु मैं आपको बता दूं कालका के दरबार में जो एक बार चला जाता है उसका नाम दर्ज हो जाता है, उसके जीवन में आप समझ लीजिए सभी प्रकार के समस्त रोग दोष विघ्न भस्म सब खत्म हो जाते हैं, यानी उन्हें किन्हीं चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कल कालिका के प्रमुख तीन स्थान भी बताए चलते हैं। कलकत्ता का जो काली घाट जो कि एक शक्तिपीठ माना गया है, साक्षात देवी वहाँ पर विराजित हैं। कोई भी मनोकामना हो, कोई भी पीड़ा हो, एक बार वहाँ जाके दरबार में अर्जी लगा दीजिए। मध्य प्रदेश के उज्जैन में भैरवगढ़ गढ़ में जो गढ़ काली का मंदिर है, इसे भी शक्तिपीठ में शामिल किया गया है। गुजरात में पावागढ़ सभी जानते हैं, पहाड़ियों पर स्थित महाकाली का जागृत मंदिर और बहुत ही चमत्कारी मंदिर है। मनोकामनाएं बहुत दिल से पूर्ण हो जाती हैं। दस महाविद्याओं में साधक महाकाली की साधना को सबसे शक्तिशाली और प्रभावशाली मानते हैं। जो किसी भी कार्य को तुरंत परिणाम देना चाहते हैं, साधना को सही तरीके से करें।
साधक को अष्ट सिद्धि तो प्राप्त होती है माँ काली की पूजा या साधना के लिए भी किसी जो जानकार व्यक्ति है उसकी मदद यहाँ हम फिर से कहूँगी कि ले लीजिए। अब अगर आप जैसे घर पर माँ काली की पूजा करते हैं, सौम्य रूप में आप पूजा आराधना करते हैं, तो सबसे पहले हनुमान जी, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि हनुमान जी और दुर्गा जी, कालिका, भैरव, शनिदेव, ये जागृत देव माने गए हैं कलयुग में। अब भगवान शिव को आप सबसे पहले पूजिए, क्योंकि भगवान शिव जो हैं हनुमान जी से भी बहुत मतलब जो हनुमान जी है उन्हीं का रूप माने गए हैं। जो शनि देव हैं वो भी उन्हें पूजते थे भगवान शिव को, क्योंकि देवों के देव महादेव हैं। और जो शिव देव हैं उन्हीं की चौथी पत्नी जो है माँ कालिका है। कालिका की उपासना जीवन में सुख, शांति, शक्ति और विद्या देने वाली बताई गई है। अब यहाँ पर जो है आप घर पर ही उनकी पूजा करते हैं तो शिव जी को पहले पूजें। आप शिव जी का ओम नमः शिवाय का जाप करें, शिव जी को पहले प्रसन्न करें, उसके बाद में जो है माँ कालिका की उपासना शुरू करें। माँ कालिका की उपासना में आप जो है अगर नुकसान से बचाव चाहते हैं तो देवी माँ काली को लाल फूलों की पत्तियाँ जो होती हैं वो अर्पित करें। कोई भी लाल फूल ले लें, गुलाब ले लें, और घर पर नहीं करते हैं तो मंदिर में जाकर जो है अपने हाथ से पत्तियाँ तोड़ें गुलाब की और अपनी मनोकामनाएँ कहते जाएं कि नुकसान से बचाव चाहिए, धन का बचाव चाहिए, जो भी चाहते हैं, जिस प्रकार से बचाव चाहिए। और जो फूलों की पत्तियां हों हाथ में ले जाकर मंदिर में आप माता के चरणों में रख दीजिए। घर पर पूजा करते हैं तो माता के चरणों में आप रख दीजिए। आप देखेंगे सभी प्रकार से जो है नुकसान से बचाव होने लगेगा और जीवन में सुख शांति आने लगेगी। आप प्रोफेशन सक्सेस चाहते हैं, यानी प्रोफेशनली सक्सेस चाहते हैं, आप प्रमोशन चाहते हैं, व्यापार में वृद्धि चाहते हैं, नौकरी में वृद्धि चाहते हैं, तो ये बहुत सटीक उपाय है, छोटा सा उपाय है। लाल चंदन अर्पित करें, कलाई पर टीका लगाएं। माता रानी के चरणों में आप जो है लाल चंदन को आप अर्पित कीजिए अपने सीधे हाथ से, और उसके बाद उठाकर जो है अपनी कलाई पर उसका टीका लगा लीजिए। मैं कहूँगी थोड़ा सा उठाकर अपने घर पर ले आइए। ये कार्य अगर मंदिर में जाकर करेंगे और उसके बाद डेली अपने कलाई पर आप लगाइए और डेली आप ऑफिस जाइए, देखिए किस प्रकार से दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की मिलती है। सभी प्रकार की बुरी नज़र तो हटेगी, साथ ही साथ प्रोफेशनली इतने सक्सेस हो जाएंगे कि लोग आपकी और अट्रैक्ट होंगे, नई नई अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, नए नए लोग आपसे जुड़ने लगेंगे। बहुत छोटा सा परंतु बहुत अच्छा उपाय है ये। इसके अलावा कोर्ट कचहरी के मामले लग गए हैं तो साबुत उड़द माँ पर अर्पित करें और इसे ले जाकर अपने घर के गमले में बो दें। देखेंगे जिस प्रकार से सा, साबुत उड़द बनती जाएगी, उस पर पानी डालते जाइए। बनने से मतलब है जैसे ही पौधा उगने लगेगा या वो हरे होने लगेंगे, अंकुरित होने लगेंगे, कोर्ट कचहरी के मामले सारे शांत हो जाएंगे, शत्रु शांत हो जाएंगे। अगर आप जो है सुंदरता चाहते हैं तो लाल चंदन अर्पित करें और उसके बाद वो जो चेहरे पर उसका तिलक लगा लें, सर्व रक्षा होगी। माता के आशीर्वाद से कभी कोई विघ्न बाधा नहीं आएगी, भूत प्रेत बाधा, ऊपरी बाधा, नजर दोष सब प्रकार से मुक्त हो जाएगा। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ हम फिर मिलें किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। बोलो सच्चे दरबार की जय। जय माता रानी।